पूर्व चीफ सेक्रेटरी बीवीआर सुब्रमण्यम ने ये कहा कि मैं सात तारीख को चार्ज जो है वो अरुण कुमार मेहता को दूंगा और सत्रह तारीख को Jammu Kashmir से दिल्ली चला जाऊंगा, या सात तारीख को Jammu Kashmir से दिल्ली जाऊंगा, दस दिन की छुट्टी पर रहूंगा और सत्रह तारीख को कॉमर्स मिनिस्ट्री में ओएसडी के तौर पे कामकाज करना शुरू करूंगा। इस पर अलग अलग लोग लेख भी लिख रहे हैं, अलग अलग लोग अलग अलग तरह से उस पर बात भी कर रहे हैं। बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि इतिहास में इतिहास में पहली बार ये देखने को मिला कि एक समय में Jammu Kashmir के दो चीफ सेक्रेटरी थे और वो दो चीफ सेक्रेटरी दस दिन तक Jammu Kashmir में रहे और सात तारीख को ग्यारह दिन तक लगभग चीफ Jammu Kashmir में रहे और उसके बाद अरुण कुमार मेहता ने ऑफिशियली सात जून 2021 को चीफ सेक्रेटरी के तौर पर काम करना शुरू कर दिया। इस पर सब लोगों ने बात की, लेकिन कोई आज इस बात पर न तो गौर कर रहा है न बात कर रहा है कि इस समय Jammu Kashmir के financial commissioner finance Arun Kumar Mehta हैं, चीफ सेक्रेटरी अरुण कुमार मेहता हैं, फाइनेंस का चार्ज भी उन्हीं के पास है और चीफ सेक्रेटरी भी वही है। दूसरी तरफ स्वास्थ्य विभाग के financial commissioner Atal Dulloo additional chief secretary redesignate किए गए हैं। Jammu Kashmir में एडिशनल चीफ सेक्रेटरी जो है वो डेजिग्नेशन में नहीं था, लेकिन ऑलरेडी चीफ सेक्रेटरी के ग्रेड में अटल डुल्लू काफी समय से काम कर रहे हैं। अब इस समय इस बात पर बिल्कुल श्योर नहीं है कि फाइनेंशियल कमिश्नर फाइनेंस कहाँ है, वो कौन है, कब आएंगे, किसके हाथ में बागडोर दी जाएगी। और अब अगर अटल डुल्लू को एडिशनल चीफ सेक्रेटरी बनाया गया है तो क्या रिवायत के मुताबिक उन्हें होम का विभाग दिया जाएगा? क्या रिवायत के मुताबिक कोई और विभाग उनको दिया जाएगा, या जो भारत भर में नहीं होता Jammu Kashmir में उसे एक्सपेरिमेंट किया जाएगा? क्या आप चीफ सेक्रेटरी के पास बहुत बड़ी तादाद में डिपार्टमेंट्स को रखते हैं, लेकिन कुछ एक डिपार्टमेंट्स आप कहते हैं कि डुल्लू साहब ये सारे डिपार्टमेंट्स आप देखेंगे, क्या ये कुछ होगा? हालांकि कानूनी कोई प्रावधान इसके लिए नहीं है। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी मैंने जैसे आपको बोला वो एक ग्रेड है, वो ग्रेड ऑलरेडी चीफ सेक्रेटरी के ग्रेड में अटल डुल्लू हैं। ट्रांसफर्स का लगभग सभी ऑफिसर्स को इंतजार है। वो इसीलिए है क्योंकि अरुण कुमार मेहता अब चीफ सेक्रेटरी बन चुके हैं। जाहिर सी बात है वो भी चाहेंगे कि जल्द से जल्द जो वित्त वित्तीय डिपार्टमेंट उनके पास है, फाइनेंस डिपार्टमेंट उनके पास है, उस फाइनेंस डिपार्टमेंट का प्रिंसिपल सेक्रेटरी या फाइनेंशियल कमिश्नर कोई और हो। कोशिश उनकी यही रहेगी। उसके अलावा अलग अलग और विभाग हैं जिन विभागों में बदलाव की ज़रूरत है। ये मैं नहीं बल्कि वो तमाम लोग कहते हैं जो तमाम लोग इन विभागों के साथ किसी न किसी तरीके से जुड़े हैं।
फाइनेंस डिपार्टमेंट में एक दिक्कत पिछले काफ़ी समय से आ रही है। वो दिक्कत ये है कि फाइनेंस डिपार्टमेंट में प्रमोशन तो होती है लेकिन ट्रांसफर और पोस्टिंग नहीं होती। फाइनेंस डिपार्टमेंट का एक कानून बन चुका है कि अगर कोई भी पोजीशन वैकेंट होती है, उस वैकेंसी को फिलअप करने के लिए वहां नया आदमी नहीं भेजा जाएगा, बल्कि बगल वाले दफ्तर में कोई आदमी अगर छह चार्ज लेके ऑलरेडी बैठा हुआ है, सातवां चार्ज उसको दिया जाएगा, मगर नया आदमी कोई ट्रांसफर वहां पोस्ट ट्रांसफर करके पोस्ट नहीं किया जाएगा। जब हमने मालूम करने की कोशिश की वजह क्या है, तो मालूम ये पड़ा फाइनेंशियल कमिश्नर फाइनेंस और चीफ सेक्रेटरी अरुण कुमार मेहता ट्रांसफर करने में विश्वास नहीं रखते। ज़ाती तौर पर उनका ये मानना है, ये सुनने में आ रहा है, ये गलत भी हो सकता है और ये सही भी हो सकता है। ज़ाती तौर पर उनका ये मानना है कि ट्रांसफ़र का ये जो सिलसिला है Jammu Kashmir में, ये बहुत गंदा है। वो ज़ाती तौर पर ये मानते हैं कि ट्रांसफ़र, वैसे भी आप लोग जानते हैं कि ट्रांसफ़र्स को लेकर Jammu Kashmir की में आम लोगों की धारणा ये कि ये एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, क्योंकि और कोई बड़ी इंडस्ट्री किसी को और किसी बड़ी इंडस्ट्री को यहाँ फलने फूलने नहीं दिया गया, तो अब कोई इंडस्ट्री तो फले फूले, तो वो जो सबसे ज़्यादा फलने फूलने वाली इंडस्ट्री Jammu Kashmir में है वह ट्रांसफ़र इंडस्ट्री। तो वो उस ट्रांसफ़र इंडस्ट्री से थोड़ा दूर रहना चाहते हैं। वो चाहते नहीं थे कि अपने पूरे टेन्योर में वो ट्रांसफ़र करें किसी ऑफिसर को, ट्रांसफ़र पोस्टिंग का कोई ऑर्डर निकालें और उसके नतीजे में लोग ये इल्ज़ाम लगाएं कि जनाब इस ट्रांसफ़र और पोस्टिंग के मामले में कोई खुर्द बुर्द हुई है। ये लोग कहते हैं जो फाइनेंस वित्तीय डिपार्टमेंट में अलग अलग पोजीशंस पर काम करते हैं, यानी स्टैग्नेशन हो चुकी है फाइनेंस डिपार्टमेंट में, उस स्टैग्नेशन को भी रिमूव करने की ज़रूरत है। एक ऐसे ऑफिसर की ज़रूरत है फाइनेंस डिपार्टमेंट को जो डिसीजन मेकर हो, इंतज़ार ना करता हो, जो ट्रांसफर पोस्टिंग के सिलसिले में फैसला लेने में ज़्यादा सोच विचार न करता हो, और जो परफॉर्मेंस की बुनियाद पर यह देखे कि किस ऑफिसर से मुझे कहां किस डिपार्टमेंट में क्या काम लेना है। ये नहीं कि एक ऑफिसर पिछले चार साल से पांच साल से एक किसी डिपार्टमेंट में है और उसको लगातार कंटिन्यू वहीं पर करते जाओ, सिर्फ इसलिए कि जनाब अगर हमने ट्रांसफर कर दी तो इसमें करप्शन हो जाएगा। बारिश के डर से लोग घर से बाहर निकलना बंद नहीं करते। बारिश होती है, लोग छाता उठाते हैं लेकिन घर से बाहर निकलते हैं। कोविड नाइन्टीन है, कोविड नाइन्टीन अभी भी कहीं नहीं गया, लेकिन आज भी लोग हौसला करके मास्क पहनकर घर से बाहर निकलते हैं। तो यानी हालात कितने भी मुश्किल हो, उन हालात का कोई हल निकालना होता है। हल कतई भी ये नहीं कि आपको ये लगे कि जनाब बाहर बारिश होगी तो मैं घर से बाहर ही नहीं निकलूंगा, मैं घर का दरवाज़ा बंद करके रखूंगा, जब तक बारिश होगी तब तक मैं अंदर रहूंगा। और हर बारिश के बाद सैलाब आए ऐसा ज़रूरी नहीं।
तो एक ऐसे ऑफिसर की ज़रूरत है जो कम से कम इस स्टैग्नेशन को वहाँ पर रिमूव करे। इसी तरीके से हेल्थ एंड मेडिकल एजुकेशन का विभाग है विभाग है कि लंबे समय से financial commissioner health and medical education Atal Dulloo देख रहे हैं। ज़ाहिर सी बात है वो भी चेंज चाहते होंगे कि भाई अब एक लंबे समय से मैं इस विभाग को देख रहा हूँ, तमाम तरह के इल्ज़ाम भी मेरे ऊपर लगे और इसमें करप्शन का कोई इल्ज़ाम नहीं लगा, लेकिन ये इल्ज़ाम ज़रूर लगे कि बहुत सारे लोग हैं जिन्हें अलग अलग पोजीशंस पर प्राइमरली इसलिए बिठा दिया गया है क्योंकि वो फेवरेट हैं, अदरवाइज वो लोग शायद उन पोजीशंस पर नहीं होते। दूसरी तरफ ये बात भी बिल्कुल रोज़ रोशन की तरह आया है कि इम्पेकेबल इंटेग्रिटी है, ऑनेस्टी है, उस मामले में कहीं कोई किसी ने कोई सवाल खड़ा नहीं किया, किसी ने ये नहीं कहा कि डुल्लू साहब की इंटेग्रिटी और ऑनेस्टी पर किसी किस्म का किसी को कोई शक है। लेकिन हाँ, लोग ये कहते हैं फेवरेट्स हैं, फलां फेवरेट है, फलां फेवरेट है। अभी किस हद तक हकीकत है हमें नहीं मालूम, लेकिन लोग ये सब बातें जो चीमा गोइयाँ दाएं बाएं होती हैं। इसी तरीके से अलग अलग विभागों में काम करने वाले लोग भी ये चाहते होंगे कि यार थोड़ा चेंज हो, हम इस विभाग से निकले किसी और विभाग में हमें काम करने का मौका मिले। कई ऑफिसर्स ऐसे हैं जिनके पास बड़ी प्राइम पोस्टिंग्स थी, बड़ी इंपॉर्टेंट पोजीशंस पर वो काम कर रहे थे, लेकिन पिछले दिनों उनको उठाकर ऐसे डिपार्टमेंटों में डाल दिया गया जहां पर वो खुद को खुद ये महसूस करते हैं कि यहां पर कुछ करने के लिए हमारे पास नहीं है, लेकिन डिपार्टमेंट हमारे पास है। बहुत सारे नए ऑफिसर्स बाहर से आए हैं, उन्हें कुछ इंपॉर्टेंट कुछ पोजीशंस पर टेस्ट किया जा रहा है, पर वो भी चाहते होंगे कि इन पोजीशन से और ज़्यादा बेटर पोजीशन पे जाएं जहां पर हमें कंट्रीब्यूट करने का ज़्यादा मौका मिले। तो इन तमाम चीज़ों को ध्यान में रखते हुए एक बड़ा फेरबदल आने वाले दिनों में होगा। इसकी आशंका सब कर, इसकी आशंका भी है और अटकलें भी सब लोग लगा रहे हैं कि अब जो एडमिनिस्ट्रेशन होगी उस पर लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा की छाप होगी, लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा और उनके दफ्तर दफ्तर की छाप होगी। अब एक नया एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप जो है वो तैयार होगा। आज केएएस ऑफिसर्स की ट्रांसफर्स हुई हैं। उन केएएस ऑफिसर्स में कुछ लोग थे जो पिछली डिस्पेंसेशन में बड़े फेवरेट थे, उन लोगों को दाएं बाएं कर दिया गया है। उसमें कुछ नेशनल कॉन्फ्रेंस के जो लीडरान हैं उनके करीबी रिश्तेदार भी हैं, उन रिश्तेदारों को भी अब थोड़ा सा साइडलाइन कर दिया गया, उनको कह दिया गया कि भाई आप थोड़ा दाएं बाएं आप चले जाएं, फिलहाल हमें कुछ और लोगों को इन इंपॉर्टेंट पोजीशन पर टेस्ट करने की ज़रूरत है। और वो जो सूरत भी एडमिनिस्ट्रेशन की वो भी बदलती नज़र आ रही है। हो सकता है आने वाले कुछ दिनों में और बड़े बदलाव हों जिनसे एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप और ज़्यादा हमें जो है रिफर्बिश्ड और एक नई शक्ल और एक नई सूरत में मिले। क्योंकि अक्सर हर आदमी जो जिस जिसके हाथों में भी कमान सौंप दी जाती है, चाहे वो यूनियन टेरिटरी को, स्टेट की हो, चीफ मिनिस्टर जब आता आते हैं, नया चीफ मिनिस्टर आता है वो पुराने सेटअप को बदलता है, नया चीफ मिनिस्टर आता है वो उसके सेटअप को बदलता है। तो ये जाहिर सी बात है आपकी अपनी अलग अलग ऑफिसर्स के साथ, मतलब किस हद तक आप कंफर्टेबल किस ऑफिसर के साथ हैं, उस बुनियाद पर तय होता है कि कौन अफसर आप किस पोजीशन पर किस डिस्पेंसेशन में रहेगा। तो अब जो लोग पिछली डिस्पेंसेशन में जिस समय चीफ सेक्रेटरी बीवीआर सुब्रमण्यम थे, ज़रूरी नहीं कि लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा उन्हीं के साथ कंटिन्यू करें। हो सकता है उनको जो थोड़ा बहुत उनको एक्सपीरियंस Jammu Kashmir में हुआ है, उस एक्सपीरियंस से कुछ ऑफिसर्स उन्होंने ढूंढ निकाले हों कि भाई ये ऑफिसर है, इसकी भी मैं ये बड़ा अच्छा ऑफिसर है, ये ऑफिसर अच्छा है, ये ऑफिसर अच्छा है। तो वो भी चाहेंगे कि उनकी एक टीम हो, क्योंकि आपने परफॉर्म करना है, परफॉर्म करके नई दिल्ली को बताना है कि आपने परफॉर्म किया। तो आप कतई नहीं चाहेंगे कि आप उस टीम के साथ परफॉर्म करें जो टीम किसी और ने चुनी हुई है। आप चाहेंगे कि आपकी अपनी टीम हो और आप ये कहें कि भाई ये मैंने अपनी विजडम और अपनी फोरसाइट के साथ ये टीम देखी थी और मैंने ये टीम तैयार की है। तो आने वाले दिनों दिन बड़े दिलचस्प होने वाले हैं। देखेंगे कि क्या कोई बड़ा फेरबदल एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप में होगा, और अगर होगा तो उस फेरबदल में कौन से लोग ऐसे होंगे जिन लोगों को लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा आगे लाएंगे और कौन से लोग ऐसे होंगे जो साइडलाइन होंगे।